Good evening everyone. कल जो आपने सुना, जो मैंने बताया कि आपको छः अकाउंट खोलने हैं और बैंक में जाके नहीं, आप पर्सनल भी खोल सकते हो और बैंक में भी कर सकते हो, क्योंकि ये सच में एक बहुत ही बड़ी स्ट्रेटजी है फाइनेंशियल फ्रीडम को क्रिएट करने की। तो वो स्ट्रेटजी आप अपनाइए और वो काम करना तो शुरू कीजिए, और ये उसके आगे का स्टेप है। वो छः तो आपको करने ही करने हैं, अभी नेक्स्ट ये काम करना है और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है और मैंने भी शुरू किया है, आप भी शुरू कीजिए, बहुत ही आ, आ, अच्छा काम है और आप इससे हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट अपने फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए अपने subconsciousmind को रेडी कर लोगे, ये गारंटी है। क्योंकि हम जो काम करते हैं उसका रिएक्शन होता ही है और वही हमारे subconsciousmind में जाता है, क्योंकि हम जो कर रहे हैं वो ट्रू है, कहीं से भी गलत नहीं है। हम विजुलाइजेशन करते हैं, एफर्मेशंस करते हैं और भी बहुत सारी टेक्निक्स करते हैं, हो पोनो पोनो करते हैं मनी के लिए, तो वो हम ज़्यादातर कैसा करते हैं, केवल मेंटली करते हैं। बट ये जो काम मैं बता रही हूँ ये फिज़िकली भी काम है। तो जब हम फिज़िकली मेंटली एक साथ काम करते हैं ना, तो वो बहुत जल्दी रजिस्टर्ड होता है subconsciousmind में, और यही जो सबसे जल्दी बैलेंस क्रिएट करता है। तो अगर आप अपनी लाइफ में सच में फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हो तो ये काम करना शुरू कीजिए। कौन सा काम? अपना फाइनेंशियल फ्रीडम जार बनाइए आज से। जार मतलब आप कोई सा बॉक्स ले सकते हो या कोई सा डिब्बा ले सकते हो, आपको जो भी चीज़ पसंद आए वो ले सकते हो। इस तरह से लिफाफे भी ले सकते हो आप। उसमें आप लिखिए माय फाइनेंशियल फ्रीडम जार। देखो फाइनेंशियल फ्रीडम अकाउंट तो अलग है, उसमें टेन परसेंट आपको डालना है, वो तो मंथली डालना ही डालना है। ये दूसरा है, इसमें आपको फाइनेंशियल फ्रीडम जार मतलब जैसे बचपन में आप गुल्लक में हर दिन पैसा डालते थे, हर दिन तो नहीं, हाँ जब आपको मिल जाता था तब आप डाल देते थे। पर इस जार में क्या अंतर है, इस जार में आपको इंटेंशनली हर दिन पैसा डालना है, भले वो एक रुपये हो, सौ रुपये हो, जितने आपके पास हो, पर पर डे डालना है। और उसमें लिखना भी है financial freedom, my financial freedom jar. क्योंकि क्या होता है, जब हम कुछ काम करने लगते हैं ना, तो उसके पीछे इमोशंस भी क्रिएट होते हैं और वो ट्रू कॉन्शियस माइंड में वो ट्रू समझ में आता है कि हाँ ये सच है। और यही क्योंकि हम डेली वो काम कर रहे हैं तो सच तो है ही सही, कितना अमाउंट डाल रहे हैं इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, सिर्फ उस काम से आप क्या इमोशन क्रिएट कर रहे हो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। और उस पीछ उस काम के पीछे आपका उद्देश्य क्या है ये सबसे इम्पोर्टेंट है। देखो डिक्लेरेशन में इंटेंशन सबसे इम्पोर्टेंट होती है।
रियल लाइफ में भी आप अगर कुछ भी कर रहे हो तो इंटेंशन सबसे इम्पोर्टेंट होती है, वो झलकती ही है। आप अंदर क्या सोच रहे हो, बाहर क्या बोल रहे हो, अगर दोनों में कॉन्फ्लिक्ट्स होगा तो आपकी ज़ुबान लड़खड़ाएगी, या आप उसका बिहेव, बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल अलग होगी, वो शर्माएगा या पीछे हटेगा या हकला के बोलेगा। बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जिससे आप पकड़ लोगे कि ये गलत है। वैसे ही हमारा subconsciousmind भी वो तो और भी इंटेलिजेंट है। तो जब आप इस तरह से करोगे कि अंदर कुछ एफर्मेशंस करोगे और बाहर कुछ और, तो वो आ, समझ जाता है। और क्या होता है, डाउट क्रिएट होता है और वही डाउट हमारी रियल लाइफ में आता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर कोई भी काम फिज़िकली भी करते हैं और मेंटली भी करते हैं तो वो आ, उसका जो इन, उसके पीछे जो इंटेंशन है, हमारी कौन सी इंटेंशन है, फाइनेंशियल फ्रीडम, वो रजिस्टर्ड होती है subconsciousmind में। और माय डियर फ्रेंड, ये जादू की तरह काम करता है। आपको लग रहा होगा कि ये क्या मैडम पहले जैसे बचपन में खेल तमाशे जैसे चीज़ बता रही हैं, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये खेल तमाशा बिल्कुल नहीं है, ये रियल चीज़ है। और अगर आप वो करना चाहते हो फाइनेंशियल फ्रीडम, तो आप ज़रूर करोगे और इसका रिज़ल्ट मिलता ही मिलता है। बहुत बड़े-बड़े लोग हैं जो एक subconsciousmind की वजह से अपनी एक सक्सेस या अपने थर्मोस्टेट को या अपनी एक सर्टेन लिमिट्स को क्रॉस नहीं कर पा रहे या और ऊपर नहीं बढ़ पा रहे हैं, उनके लिए भी ये टास्क होते हैं। छोटे-छोटे से टास्क होते हैं, जैसे फायर वर्क भी होता है, आपको आग पे चलना पड़ता है, मतलब अपने बिलीफ को तोड़ना पड़ता है, तो उसके लिए कुछ फिज़िकली टास्क भी करने चाहिए। उसके बाद आपका जो थर्मोस्टेट है या आपका जो subconsciousmind है, जो एक पर्टिकुलर सैलरी या पर्टिकुलर इनकम के लिए सेट है, वो ऊपर जाता है। तो ये छोटे-छोटे से काम हैं, बट इनके रिज़ल्ट बहुत बड़े-बड़े हैं। और आपको क्या करना है, उस फाइनेंशियल फ्रीडम जार में डेली जितना पैसा हो आप डाल सकते हो, कभी एक रुपये भी डाल सकते हो, जितना आपको जब मिल जाए उसमें डालना है, बट डेली डालना है, ये उसका रूल है। एक भी दिन आपको मिस नहीं करना है। इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे ये कारण है कि आपको वो चीज़ डेली याद है कि मैं अपने फाइनेंशियल फ्रीडम वाली रास्ते पे जा रहा हूँ या जा रही हूँ और आगे बढ़ रहा हूँ और उसके लिए मैं डेली काम कर रहा हूँ। तो subconsciousmind में यही चीज़ आती कि हाँ, इसको फाइनेंशियल फ्रीडम चाहिए है और ये उस पर काम भी कर रहा है, तो वो सारे रास्ते खोल देगा। आपकी लाइफ में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आने लगेंगी, आपकी एनवायरनमेंट बहुत अच्छा हो जाएगा, सभी आपके जितने भी लोग हैं सब पॉजिटिव आपके साथ बिहेव करने लगेंगे और आपके फाइनेंस का स्टेटस भी धीरे-धीरे बढ़ने लगेगा। तो इस तरह से आप फाइनेंशियल फ्रीडम जार क्रिएट कीजिए, इसके रिज़ल्ट मिलते ही मिलते हैं, क्योंकि जो यूनिवर्स है वो आप जो भी काम करते हो उसका ही रिज़ल्ट उसको मल्टीप्लाई करके देता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।